Hi friends, welcome to our YouTube channel. Today I'll show you in this video how to make agent ID, how to make admin panel in Sky Exchange site. So first आप अपना स्काई एक्सचेंज का एडमिन अकाउंट लॉगिन कर लीजिए। अगर आपके पास एडमिन अकाउंट नहीं है तो मैंने कंपनी का हेल्पलाइन नंबर नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, आप वहाँ पे जाके चेकआउट कर सकते हैं एंड आप उनको व्हाट्सअप कर सकते हैं। व्हाट्सअप पे आपको फुली डिटेल्स मिल जाएगी, आपको admin account and user ID both वहाँ पे अवेलेबल है। सो, सबसे पहले एजेंट अकाउंट बनाने के लिए आप ऐड सुपर पे क्लिक करोगे। ये आप देख सकते हो मेरा एडमिन अकाउंट है, तो मैंने एडमिन अकाउंट से अभी मैं सुपर एजेंट बना रहा हूँ। तो यहाँ पे आप अपना ईमेल एड्रेस डाल दो। ईमेल एड्रेस डालने के बाद आप अपना यहाँ पे यूज़र नेम डालोगे। यूज़र नेम डालने के बाद आप यहाँ पे आप जो पासवर्ड है वो पासवर्ड सेट करोगे। पासवर्ड का जो फर्स्ट लेटर है वो आप कैपिटल में डालोगे, जैसे मैंने यहाँ पे डाल दिया A S T F one two three four. तो जैसे मैंने ये पासवर्ड का फर्स्ट जो लेटर है कैपिटल में डाला है, बाकी सब स्मॉल। तो इस तरह से आप पासवर्ड जो है डाल सकते हो। उसके बाद कंफर्म पासवर्ड में भी आपको सेम डालना है, फर्स्ट नेम डालना है क्लाइंट का, उसके बाद लास्ट उसका नेम डालना है। यहाँ पे फ़ोन नंबर है, फ़ोन नंबर ऑप्शनल भी आप छोड़ सकते हो। जो कमीशन यहाँ पे टू परसेंट सेट है वो कंपनी से ही होके आता है, तो आप यहाँ पे टू परसेंट कमीशन को रहने दीजिए, तभी आपका जो एजेंट आईडी बन पाएगा। तो उसके बाद क्रिएट पे क्लिक कर दो तो आपका एजेंट आईडी यहाँ पे बन जाएगा। मैंने इस तरीके से यहाँ पे टोटल फाइव एडमिन आईडी नीचे बना रखी है, सबको बैलेंस ट्रांसफ़र कर रखा है। ये सभी जो कस्टमर है इनके पास ऑनलाइन यूजर्स है, ये आप देख सकते हो। My account में जाने के बाद आपको अपना अकाउंट स्टेटमेंट पता चलेगा। यहाँ पे रिपोर्ट पे जाने के बाद आप अपना प्रॉफिट लॉस टोटल देख सकते हो, इस मंथ कितना हुआ है, लास्ट वीक कितना हुआ है। यहाँ पे बेट जो लाइव है देख सकते हो, क्रिकेट की, soccer की, टेनिस की कौन सी जो बेट है यहाँ पे लाइव है। यहाँ पे डेट डालो, आप देख सकते हो कि कौन सी अभी बेट जो है लाइव में चल रही है।
इसके अलावा आप यूज़र आईडी बनाना चाहते हो तो आपके एडमिन से पहले आप एक सुपर MASTER ID बना लो, उसके बाद उसी से आप यूज़र आईडी बना सकते हो। इस तरीके से सेम आपको यूज़र आईडी बनाना है। जैसे मैं आपको एक एजेंट आईडी बना के यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे मैंने यहाँ पे महाकाल शेयरिंग डबल नाइन जो यूज़र नेम डाल दिया है और जो मैं पासवर्ड डाल रहा हूँ यहाँ पे, जैसे कि मैंने आपको बताया था A S D F one two three four मैंने डाल दिया। आप इसकी जगह A B C D one two three four या जो भी आपका है डाल सकते हो। सेम पासवर्ड आपको कंफर्म में डालना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पे फर्स्ट नेम डालना है, यहाँ पे लास्ट नेम डालना है, फ़ोन नंबर यहाँ पे आप डाल सकते हो। ये मैंने फ़ोन नंबर डाल दिया है। और यहाँ से आप क्रिएट करोगे तो आपका अकाउंट जो आप देख सकते हो यहाँ पे क्रिएट हो गया है। आप देख सकते हो महाकाल शेयरिंग डबल नाइन से मैंने एजेंट आईडी बनाई थी, वो यहाँ पे क्रिएट हो चुकी है। इसके बाद अगर मुझे यहाँ पे इनको बैलेंस ट्रांसफ़र करना है तो मैं बैंकिंग में जाऊँगा। बैंकिंग में जाने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन दिख रहा है महाकाल शेयरिंग के आगे डी का ऑप्शन। डी से आप डिपॉजिट कर सकते हो एंड डब्ल्यू से आप विड्रॉल कर सकते हो। जैसे मैं डी पे यहाँ पे डिपॉजिट कर रहा हूँ इनको, तो हंड्रेड रुपीज़ का मैं यहाँ पे अगर उनको डेमो के लिए डिपॉजिट कर रहा हूँ तो जो मेरा पासवर्ड है यहाँ पे मैं अपना पासवर्ड डाल देता हूँ एंड सबमिट पेमेंट पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे आप देख सकते हो डिपॉजिट सक्सेस हो गया है। तो इस तरह से आप admin account and user account दोनों क्रिएट कर सकते हो। वीडियो के डिस्क्रिप्शन में कॉन्टैक्ट नंबर दे रखा है, आप वहाँ से अपना एडमिन पैनल और यूज़र आईडी दोनों बाय कर सकते हो। दोस्तों आपको हमारा यह वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए एंड चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि न्यू अपडेट आपको मिलते रहे। धन्यवाद दोस्तों, हैव ए नाइस डे।